रामनवमी है, नवरात्रि का आखिरी दिन। सरकार की तरफ से रामायण का पाठ कराने के लिए राशि उपलब्ध कराई गई थी। बात करते हैं ओम प्रकाश Rajbhar जी से। सर, आप तो हनुमान जी के वंशज हैं और रामायण का पाठ हो रहा है तमाम मंदिरों में, किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी ने संविधान लिखा तो धर्मनिरपेक्षता की बात उन्होंने संविधान में दी। सभी धर्म के लोगों को अपने अपने हिसाब से मानने मनाने का अधिकार है, उसी हिसाब से मनाया जा रहा है। दोनों चीज चल रहा है, उधर रमजान भी चल रहा है, इधर नवरात्र भी खत्म है, समापन की ओर है, लेकिन रमजान चलेगा, तीस दिन का होता है, तो सब लोग मना रहे हैं, मान रहे हैं।
अखंड रामायण का पाठ करने के लिए कहा गया था और आज समापन हो रहा है उसका। एक एक लाख रुपए जिलों जिलाधिकारियों को उपलब्ध कराए गए थे सरकार की तरफ से।
अब जिले में जिस तरह के मंदिर और हैं, एक लाख रुपए में क्या होगा, तो एक का मंदिर के लिए काफ़ी है। लेकिन आस्था है लोगों की, अपना अपना अपने ढंग से लोग कर रहे हैं।
तो पहले इस बात को उठाना चाहिए था कि एक लाख रुपए में कुछ नहीं होगा।
हमको क्या पता कि यहाँ पैसा भेजा जा रहा है, जब जानकारी होगी तभी ना इस बात को कहा जा सकता है कि पहले ही पता लगा, हमको पता ही नहीं, और सब कुछ बता दें आपको।
प्रसन्न हैं, रामायण का पाठ हो रहा है तमाम मंदिरों में, आप खुश हैं, प्रसन्न हैं?
हम तो प्रसन्न तब होंगे जब तेलंगाना की तरह केजी से पीजी तक गरीब बच्चों को निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था होगी, तब हम प्रसन्न होंगे। गरीबों में शिक्षा होगी तभी वो रामायण का अर्थ समझ पाएंगे, जो रामायण का भाव है तब वो समझ पाएंगे। जो अशिक्षित बेचारा है वो अपने रोजी रोटी के लिए सुबह उठता है तो कहाँ हमको रोजगार मिलेगा, वो भागता है कि हमको मजदूरी मिल जाए ताकि हम शाम को रोटी, तो रोटी के लिए परेशान है, तो उसको कहाँ समझ में आएगा। तो शिक्षा जरूरी है पहले।
तो अभी आप प्रसन्न नहीं हैं रामायण का पाठ कराने से?
हम कब नाखुश हैं, कब ना पसंद हैं। देखिए, हमारी जो लड़ाई है, जो हम सोचते हैं, जब आदमी साधन संपन्न होता है, खेती हो गई, मकान हो गया, नौकरी हो गई, तब वो अपने दरवाजे पर भगवान का मंदिर बनाता है। उस गरीब से पूछिए जिसके पास आज भी मड़ई है, उस गरीब से पूछिए कि जिसके घर शिक्षा नहीं पहुंची, उस गरीब से पूछिए जिसके घर नौकरी नहीं है, उस गरीब से पूछिए जिसके घर रोजगार नहीं है। हम अब तो बहुत खुशहाल हैं। दो जून की रोटी के लिए जो तरस रहा है उसके विषय में पूछिए। दर्द ओम प्रकाश Rajbhar को वो है। आज उस गरीब से पूछिए कि जिसका बिजली का कनेक्शन काट दिया गया, बिल नहीं देने के अभाव में, रात के अंधेरे में वो अपना कैसे रह रहा है।
ये ये तकलीफ है, ये कष्ट है, वो कैसे ठीक हो? आज कई स्टेटों में सरकारें अलग अलग, पंजाब की सरकार 300 यूनिट बिजली फ्री दे रही है, दिल्ली की सरकार दे रही है, अभी राजस्थान की सरकार ने ऐलान किया कि हम हम भी 200 यूनिट बिजली फ्री देंगे। तो ये गरीब कमजोर लोग, उनका दुख कब दूर होगा? उनका दुख दूर होगा। भगवान राम देश में जो अभियान चलाए वो आतताइयों के जुल्म से निजात दिलाने के लिए नहीं चलाया था। तो उस जुल्म से निजात दिलाने के लिए आज प्रदेश में लोकतंत्र है, लोकतंत्र में शिक्षा रूपी हथियार एक ऐसा है जिससे सभी कुछ हासिल हो सकता है।